Dear student, we have to discuss introduction of education for sustainable development in early childhood care and education. हम इसकी बात करने से पहले, sustainable development की बात करने से पहले हम मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स की बात करते हैं। और मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स के अंदर जो है हम किन किन चीज़ों को हमने फोकस किया, फोकस करने के बाद हमने हमारे रिज़ल्ट क्या है, रिज़ल्ट आने के बाद फिर हमने sustainable development goals जो है, एस डी जीज़ जो बनाए, टारगेट्स बनाए, उनका ऑब्जेक्टिव क्या था, उनके गोल्स क्या थे, और हम 2030 तक और 2050 तक हम मुख्तलिफ गोल्स को जो लेके चल रहे हैं एस डी जीज़ के अंदर, हम ये बातें इसके अंदर करेंगे। ये बुनियादी तौर पर ये जो हमारा कोर्स है इसी के हवाले से इसलिए ये कोर्स दिया गया है। हम चाह रहे हैं कि बच्चे के डेवलपमेंटल प्रोसेस जब इसी से शुरू हो तो हमने जो ऑब्जेक्टिव्स बनाए हैं मिलेनियम डेवलपमेंट गोल के और sustainable development गोल के, हम उसकी जो डेवलपमेंट करना चाहते हैं इन the long run, उसका जो सीड है या उसका जो इब्तदा है, चाहे वो हम कॉग्निशन की बात करें, चाहे हम स्किल्स की बात करें, चाहे हम बिहेवियर की बात करें, उसको ECE से हम उसे शुरू करना चाहते हैं। उसके लिए हमारे जो वर्ल्ड के अंदर मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स थे, उन एम डी जीज़ के अंदर जो है हमने जिस चीज़ को टारगेट किया था वो था health of the women, children, gender equality, education and environmental program जो थे, इनको हमने टारगेट किया था ग्लोबली। अगरचे अगर हम डाटे की बेस पे बात करें तो एम डी जीज़ के जो टारगेट थे वो हम अचीव नहीं कर पाए। अगरचे हमने इनके टारगेट्स को अचीव नहीं किया एक तरफ, लेकिन पूरी ग्लोबली दूसरी तरफ ये एक पॉजिटिव पॉइंट था कि हमारा सक्सेस रेट कहीं भी नॉर्मल से कम नहीं था। हमने जितने भी मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स बनाए थे, हमने मुख्तलिफ एजुकेशन फॉर ऑल बनाया, उसको भी हमने किसी हद तक टारगेट को अचीव किया। हमने वुमेन की हेल्थ को टारगेट किया, उसके ऊपर भी हमने काफ़ी काम किया। चिल्ड्रन की हेल्थ को काम किया।
इनकी हेल्थ के लिए वैक्सीनेशन के लिए जो प्रोसेस शुरू किया, इन तमाम प्रोडक्ट्स के ऊपर, इन तमाम चीज़ों के ऊपर जिनके ऊपर हम काम कर रहे थे और जो हम एक्टिविटीज़ कर रहे थे जिसके अंदर जेंडर इक्वलिटी की भी एक्टिविटी थी, इन तमाम में हमने खातिर ख्वाह कामयाबियाँ हासिल कर ली। थोड़ा सा हम इंट्रो करते हैं एमडीजीज़ का ताकि आपको आइडिया हो जाए कि मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स क्या हैं। उसके बाद आपने sustainable development की तरफ जब जाना है तो आपको बेस अंदाज़ा हो जाए। मिलेनियम डेवलपमेंट गोल के अंदर जो पहला टारगेट था वो पॉवर्टी और हंगर को जो है ना हमने ख़त्म करना था कि दुनिया के अंदर भूख से जो लोग मर जाते हैं उसको हमने डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर ख़ास तौर पे, डेवलप कंट्री के अंदर तो इसका फिगर इतना ज़्यादा नहीं है, डेवलपिंग कंट्री के अंदर जो है हम जो ऐसे लोग जिनकी डेथ हो जाती है because of the hunger, हमने उसको ख़त्म करना था, पहला टारगेट। दूसरा था यूनिवर्सल प्राइमरी Education, कि हमने प्राइमरी Education पर हर बच्चे को स्कूल के अंदर लाना था और उसको हर बच्चे को प्राइमरी Education देनी थी और ये कंपलसरी थी। उसके बाद जेंडर की जब बात करते हैं, जेंडर इक्वलिटी की बात आई और वुमेन एम्पावरमेंट की बात आई कि बहुत से ममालिक के अंदर, डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर मेल डोमिनेंस जो थी उसको थोड़ा ख़त्म करना था और उसके लिए क्या था, जेंडर इक्वलिटी। और जेंडर इक्वलिटी के अंदर जो है वुमेन को भी उसी लिहाज से एम्पावर करना जिस लिहाज से मैन सोसाइटी के अंदर डोमिनेंट है, यानी मेल जहाँ जहाँ पे जिस तरह रोल प्ले कर रहा है इस पूरी कम्युनिटी के, वर्ल्ड की कम्युनिटी के अंदर रोल प्ले कर रहा है, उसी अंदाज से फीमेल के लिए भी तमाम अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करना, Education की अपॉर्चुनिटीज़, जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़, एक्सेल करने की अपॉर्चुनिटीज़, वो तमाम अपॉर्चुनिटीज़ उसको भी प्रोवाइड करना जिस तरह के मेल के पास अपॉर्चुनिटीज़। फिर चाइल्ड मॉर्टेलिटी जो है इसको हमने रिड्यूस करना था और मैटरनल हेल्थ जो है इसको भी हमने इम्प्रूव करना था। इसकी आगे भी जाके हम बात करेंगे कि बच्चे की पैदाइश पर बच्चे की और वालदा की अमवात के रेट को कंट्रोल करना था। उसकी बहुत सारी काजेज़ हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हमने डिस्कस करना है।
H I V AIDS, malaria और इस तरह की बहुत सी डिजीज़ जैसे पोलियो है, खन्नाक है, काली खांसी है, मलेरिया, एच आई वी, ये सारी जो एड्स हैं, इन बीमारियां हैं, इनको भी हमने कंट्रोल करना है। और जो हमारी इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी है इसको भी इंश्योर करना था, ताकि हमारे इन्वायरमेंट के अंदर जो चेंज आ रही है उसको भी कंट्रोल किया जाए। और इसके लिए हमने फिर एक global partnership for the development plan था, जिसको हमने ना सिर्फ बनाना था, बनाने के बाद उसके ऊपर अमल करना था और डेवलप कंट्रियों ने रोल प्ले करना था डेवलपिंग कंट्री को अपग्रेड करने।